अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, मेरा नाम है सैयद तौसीफ़ और आप देख रहे हैं unfolding my life. दोस्तों, आज हम बात करेंगे 5G technologies की। दुनिया भर में 5G technologies को लॉन्च करने की तैयारियां की जा रही हैं और बहुत हद तक लॉन्च कर दी गई है। जैसे जैसे इंसान तरक्की कर रहा है और ज़्यादा इनोवेशन के जरिए इंसान की ज़िंदगी को आसान बनाते जा रहे हैं और हम टेक्नोलॉजीज़ के बेहद एडवांस दौर में मौजूद हैं। यह ऐसा ज़माना है जहाँ हमें वीडियो कॉलिंग के लिए और डाटा ट्रांसफ़र के लिए और स्ट्रीमिंग के लिए रियल और रियल टाइम ऑपरेशंस के लिए बहुत तेज़ इंटरनेट की ज़रूरत होती है। इसके बगैर हम फ्यूचर में खासकर technology के मैदान में तरक्की नहीं कर सकते। इंटरनेट की स्पीड को जनरेशन में डिस्ट्रीब्यूट किया गया है। आप आसानी के लिए ये समझ लीजिए कि जी का मतलब जनरेशन है और आने वाली जनरेशन पिछली जनरेशन से इम्प्रूव्ड और बेटर होती है, चाहे वो हार्डवेयर के यूज़ के मुकाबले में हो या फिर frequency के मुकाबले में। 2018 तक 4G network इस्तेमाल कर रहे थे, जो 3G network से 10 गुना ज़्यादा तेज़ था और ये 70 मेगावाट से 6 गीगाहर्ट्ज़ की frequency इस्तेमाल कर सकता है। सबसे पहले आप frequency समझ लीजिए। ये वेव्स की एक स्पेशल रेज होती है जो डाटा कनेक्शन के डिवाइसेस और टावर्स यूज़ करते हैं। 4G connection की वेव नहीं होती, इसलिए ये दूर तक ट्रैवल कर सकती है, जिसका मतलब ये है कि 4G connection को चलाने के लिए ज़्यादा टावर्स की ज़रूरत नहीं होती। जगह जगह पर लगाए लगाकर frequency को, इसका frequency को बढ़ाया जाए। अब जो अगले जनरेशन की बारी है वो है 5G technology, जिसके लॉन्च अचानक दुनिया भर में तनकीद का निशाना बनाया जाने लगा, जबकि ये 4G connection से हज़ार गुना ज़्यादा बेहतर है और 30 गीगाहर्ट्ज़ से लेकर 300 गीगाहर्ट्ज़ तक की frequency इस्तेमाल कर सकता है, जो 20 जीबी पर सेकंड की स्पीड हासिल कर सकती है। यानी इसके मदद से आप 20 जीबी डाटा एक सेकंड में डाउनलोड या अपलोड कर सकते हैं, जिसका मतलब यह है कि आप अपने ऑपरेशंस रियल टाइम में कर सकते हैं। रियल टाइम से आप समझ लीजिए कि दुनिया में कहीं भी हज़ारों किलोमीटर दूर मौजूद किसी भी डिवाइस इसकी मदद से हर सेकंड के लिए बिना रुके आप कंट्रोल कर सकते हैं, जो कि 4G में पॉसिबल नहीं था। अब आप खुद ही इमेजिन कर सकते हैं कि यह technology आने वाले वक्त में किस तरह से दुनिया को बदल सकती है और खास खास तौर से मिलिट्री, एविएशन और हेल्थ केयर में बहुत ज़्यादा प्रॉफिटेबल होगी। Thank you. अगर आप लोगों को ये वीडियो पसंद आया हो तो लाइक, शेयर और सब्सक्राइब करें।